द्रंग ब्लॉक कांग्रेस द्वारा इलाका सन्नौर के औट में महंगाई भ्रष्टाचार को लेकर प्रदेश सरकार के खिलाफ धरना प्रदर्शन किया गया, जिसमें कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कौल सिंह ठाकुर ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत की। इस दौरान कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने हाथों में पार्टी के झंडे उठाकर औट बाजार में रैली निकालकर प्रदेश सरकार के खिलाफ जमकर धरना प्रदर्शन किया। वहीं ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष वामन देव ठाकुर की अगुवाई में तहसीलदार औट के माध्यम से राज्यपाल को ज्ञापन भी सौंपा गया। कौल सिंह ठाकुर ने कहा कि प्रदेश भाजपा सरकार के तीन साल का अब तक का कार्यकाल बेहद निराशाजनक रहा है। सरकार हर मोर्चे में नाकाम साबित हुई है। अफसरशाही का बोलबाला बढ़ा है। महंगाई चरम सीमा पर पहुंच गई है, जबकि भ्रष्टाचार की जड़ें इस कार्यकाल में मजबूत हुई हैं। कोरोना काल में स्वास्थ्य विभाग में हुए घोटाले के बाद अब जयराम सरकार की एक और मंत्री पर सवालिया निशान लगे हैं, जिनके खिलाफ विजिलेंस जांच चल रही है। वहीं ये मामला उजागर होने के बाद एक अन्य मंत्री को दिल्ली तलब करने के पीछे भी कोई बड़ी वजह रही है। उन्होंने कहा कि सरकार ने कोरोना संकट में आम लोगों को राहत देने के बजाय परेशानी में डाला है। अब बढ़ती महंगाई से जनता परेशान है। कौल सिंह ठाकुर ने कहा कि द्रंग विधानसभा क्षेत्र में विकास कार्यों को पूरी तरह ग्रहण लग चुका है। सड़कें खस्ता हाल होने से किसानों और बागवानों को परेशानी झेलनी पड़ रही है। हणोगी बांधी सड़क में पूर्व कांग्रेस सरकार के समय से बस चलती थी। आज सड़क पूरी तरह बंद है, जिसे खोलने के लिए कोई प्रयास नहीं किए जा रहे हैं। यहाँ किसानों, बागवानों की सेब सहित।